केजरिवाल का आज हिमाचल प्रदेश का दोरा है विधान सभाचुनाव को लेखर पंचाइट प्रमुकों से जोश भरेंगे उनके बीच जाएंगे 8,385 प्रमुकों को आज शपद दिलाएंगे केजरिवाल आपके 5,000 से ज्यादा पदा दिकारियों को शपद दिलाए जाएगी पंचाब के C.A.M. बगवंत मान भी रैली में मौझूद रहेंगे दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल आज एक दिव से हिमाचल दौरे पर रहेंगे अर्विंद केजरिवाल और भगवंत मान सोलन में 5,000 से ज्यादा पदा दिकारियों को पार्टी की शपद दिलाएंगे बता दे कि हिमाचल में होने वाले विदान सबाद चुनाब के लिए पार्टी अभी से अक्टिव मोर्ड में है आम आदमी पार्टी पंजाब के बाद अब हिमाचल प्रदेश में भी अपनी जमीन तयार करड़े में जुट गई है हिमाचल प्रदेश जीतने की कोशिश में जुटे अर्विंद केजरिवाल आज सोलन का दौरा करेंगे वहीं आप संयोजग आज 5000 से ज्यादा आपके पता दितानियों को बद की शपद दिलाएंगे बतादे की हिमाचल प्रदेश में भी आपका कुनबा लगतार बढ़ता जा रहा है पंचाब की जीत से उत्ता है ताप संयोजग अब हिमाचल में भी पार्टी का विस्तार करने का पूरा मन बना चुके हैं हिमाचल दौरे के दौरान उनके साथ पंचाब के मुख्य मंत्री भगमंत मान भी मौजूद रहेंगे सीम केजरिवाल के साथ पंचाब के सीम सोलन में जाएंगे बता दे कि हिमाचल विदान सभा चुनाओं के लिए आमादमी पार्टी ने पूरी ताकत जोगती है यही वज़ा है कि वो अक्सर हिमाचल पहुचते रहे हैं बता दे कि पिछले दिनों आपने पालंपुर में तिरंगा यात्रा आयजुद की थी अब वो सोलन जाएंगे, सोलन में वो पदधिकारियों को शपत दिलाएंगे पंजाब की जीत से उत्साहित है अब आमादमी पार्टी और उसकी नजर गुजरात और हिमाचल प्रदेश पर है और सीम केजरिवाल से जुड़ी एक और बड़ी खबर केजरिवाल सोमनाथ मंदिर में भी जाएंगे सीम अर्विंद केजरिवाल केजरिवाल एक हफते के अंदर दूसरी बार गुजरात जा रहे हैं इसके पहले गुजरात में उन्होंने गैरेटी भी दी थी और बिचली की वो गैरेटी और आप शाम को एक बार फेसे उनका गुजरात का दौरा एक हफते में तूसरी बार सीम केजरिवाल के साथ आपके नेता भी महुंचूत रहेंगे राज़कोट में पार्टी नेताओं के साथ बैठक करेंगे और सोमनाथ मंदिर में भी सीम अरविंद केजरिवाल जाएंगे